पुर्व भारतिय क्रिकेटर आरपी सिंग ने कहा कि वो सुरेश रैना के अचानक अंतराश्चे क्रिकेट से सन्यास की घोशना से काफी चकित है रैना ने 15 अगस धोनी के सन्यास की घोशना के आदे गंटे बाद शाम करीब 8 बजे सन्यास का एलान किया था हाला कि आरपी सिंग का मानना है कि अगर वो IPL में अच्छा परदर्शन करते हैं तो भारतिय टीम में वापसी कर सकते है आरपी सिंग ने रैना के साथ बिताए पुराने दिनों को याद करते हुए कहा रैना के साथ मेने जूनियर दिनों से काफी क्रिकेट खेली है जहां तक रेना के सन्यास का सवाल है तो लोग कह रही है कि ये जल्द में लिया गया फैसला है मुझे लगता है कि हर किसी को व्यक्तिगत रूप से सोचना होगा कि शारीरिक रूप से फिट कैसे है भारतिय टीम के संभन में उनके पास वापसी की क्या संभावना है जिसने रैना के निड़ने में अपनी भूमी का निभाई होगी उन्होंने कहा कौन जानता है कि अगर वो आईपियल में हजार रन बना लेता है और फिर से खेलने का फैसला कर सकता है लेकिन जब आप छोड़ने का निड़ने लेते हैं तो आप बहुत सोचते हैं रैना ने सभी कारकों के बारे में गहराई से सोचा होगा कौन जानता है कि वो युवराज की तरह विदेशी लीग में अपनी जगा तलाश रहे हो इसमें कुछ भी गलत नहीं है जिस बात ने मुझे आश्चर्रे चकित किया वो थी उनके निड़ने की अचानक था अभी हाली में इर्फान पठान के साथ बाचित में उसे ये कहते हुए सुना था कि वो टेस्ट क्रिकेट में वापसी करना चाहता है तो आपको ये जानकारी हमारी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे क्रिकेट के सरी अगर आप ये वीडियो हमारी फेस्बुक पर देख रहे है तो हमारे फेस्बुक पेच को लाइक करिए अगर आप ये वीडियो हमारी यूट्यूब पर देख रहे है तो हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले करन खुराना पंजाब केसरी दिल्ली